ते महले हैं न dependency सबसे पहले इसके ल में सबसे पहले होऊे पहले में पथा अनblade तोछ कह Tucson 9.7 सीजी का सिंगर सिलंडर एडिव म्prioritink है इंजन मिलेका जो की इंजन काफी इसका अच्छा हे इसके इंजब अच्छे होने का रिजन ये है कि इसकी जो इंजब लाइफ यानी की डियूरेबल लाइफ एंजब लाइफ एन करती है कि इसकी 110 सीजी में जितनी पी बाइक आते हैं उनसे जादा ही ये तो इस बाइक के अंदर इस बाइक के अंदर जो पावर है तो इसके अंदर आपको मिलेगी 8.56 बिएच्पी की पावर मिलेगी एड़र ए 7,350 आरपिम पर जो की काफी अच्छी पावर है मुझे लगता है 110 डिवे सापसे मतलब जादा पावर भी नहीं कहा सकते कम पावर भी लेकिना और मुझे है कि काफी अच्छी पावर आपको यह निकाल के दे देगी अगली अगली अगले बात करें इस गारी के अंदर तो इसका जो टॉर्क है वह 8.7 नूर्मीटर का टॉर्क है जो की काफी अच्छा टॉर्क है यानि एक टॉर्क की हिसाफ से जो भाई के है टॉर्क हिसाफ से बाइक होने का मतलब यह है कि एक दम यह पिकप काफी अच्छा पकलनेगी और पिकप अच्छा है तो लोग हर किसी बंद्रे को पिकप काफी अच्छा ही चाहिए होता है अगर आप बात करें तो इसके अंदर आपको एंट रेट 4500 रप्यम्बर मिलेग इस बाइक के अंदर आपको बीए 6 आपको इसके अंदर इंजन मिलेगा जो की बीए 6 इंजन भोने के वरे से इसके अंदर आपको कार्बोर की चाहिए पर एफ़ाइ में जागा जो की आपकी पावर और टॉर्क और आपका मालेश बहुत जादे इंग्रीज करते करता है तो आप हम बात करते हैं इसकी बोर तो इसके अंदर आपको मिलेगी 53.5 mm का बोर मिलेगा जो कि काफी अच्छा बोर है यानि एक प्रिश्टेंस में काफी मजबूत और वहीं पे अगर मैं बात कूल इसके स्ट्रोक की तो इस तुटका जो स्ट्रोक है वो है आपको 48.8 mm का जो क स्ट्रोक के काफी सही है अगर देखा जाए तो काफी अच्छी बात है आप आ गई यह जो गाड़ी इसके अदर आपको चैन ड्राइब मिलने वाले चैन ड्राइब मिलने के वह से यह जो बाइक है मतला वह नॉर्मल बाइक है तो या देखो कॉस्ट कटिंग दनने के लिए चैन ड्राइब देनी ही पड़त है बनना अगहरा आपको बेड़ चैनके दो काफी जादे ही महेंगी पड़ताती ही इसके इंदर सबसे अच्य बात है कि फ्यूल आप इसकंदर को बीडालो बीजये फ्यूल लेकिन अगर मेरी परसल्ड नेए द्वाईज लो तो आप इसकं आपसे काफी सही 4-speed gearbox है रियल में आपको इसके अंदर ड्रम मिल जाएंगे और इसमें आपको डिस्क का भी option है तो और इसमें जो TVS है वो देगी आपको आपको जो ब्रीकिंग सिस्टम देगी वो देगी sbs-system जीएं देखा जाये तो इसके अंदर फ्रेंट आपको सिस्पेंशन मिलेगे वह जो नॉर्मल सिस्पेंशन होता है लेकिन जो व्रीद है थोली से अच्छी मिलेगी अगली बात करूँ कि इसके अंदर आपको जो चैजि अगर देखा जाए तो काफी अच्छे सस्पेंशन रहती है अगर देखा जाए तो काफी सभी और वैसी भी टीवेस की जो यह आपने देखे होंगे कि शॉकर्स के मापनिया रिखे क्याफी जादा मशुई जैसे टीवेस की तुम एकसल देखे हो इन सब में अग मैं बात करतो गाल सब्सक्ताव को सब्सक्राइब को इसको प्रेंट टाइर का साइज है वह आपका है 250 साइट ऐकसे मिल जाए जाए फ्रेंट वीछ फिस्टी सेवन तुम व्रियल जाए नावाछ व्राहति सेवन पॉइंट्टू का यूंकि और मुंस काफी सभी ज्यादा है वह पेकान नहीं गया सकते काफी अच्छी बाहिए और काफी ज्यादा चीजे इसके अब बात करते हैं इस गाड़ी के में ट्यूबलेस तो यार बहुत बढ़ी है बात है आज के ताम पर हर गाड़ी ट्यू अगर वरित के बात कर तो 5705 mm के वरेद में जो की काफी अच्छी देयती है काफी बढ़ी है सीट है तो कहा है स्टार्टिंग से में को काफी अच्छी पाइट पसंद दे क्योंकि मेरे दोस के पास गया लिकिन तो डिएस फोर में तो सीट है इसकी 1080 mm की सीट है और फ्यूल तो बिएस फोर में का तो बिएस वेट पता ही निक है अगर निक निक अलिगा दिल चूने माली वाइट यह यह तेनलेट का अपको पैटोल टैंक बलेगा पूरी बाही का जो प्रूरी बाही पाभ निग थेट वह जो गाड़ी का इसकी तर गाड़ी का सही है बाल्व आप प्रेंट का जो अभी मैं द्रम के बाफ करतो है वो आपको 3 1 3 0 mm का फ्रेंट का मिलेगा और रियल का मिलेगा 1 1 0 mm का मिलेगा गाडी की जो बैटरी टायप है मनला मैंटेनिस फिर जब तक गाडी अच्छा रिस्पॉंस कर रही है तब तक बैटरी के नतर कोई दिकत नादी वैसी देखाई की टीवेस की अब तीवेस की परसली मेरा मेरे पापा के पाई के बाई के तो बूल की वह भी आज़ा मैंने कभी अगा रही बात करते हैं प्राइज के नादी अच्छा है तूर से जो है कंपनी ये क्लेम करें कि इसका इंजन जिया डूरे ब्ली चलने वाले इंजन अगर डवली कंपनी कर देखे करना लेगी इंप लोग भी दिहान कर दो इस गाड़ी को जरा एकनोमिक स्पीड पर चला तो काफी कि بहुत अच्छा आपको एंजन मुझे तो अजा सकते यह जो गाड़ी का है थी मुझेक अगर अगली बात करी जात्यों उसका ब्रेक तो ब्रेक दिसकि काफी अची डिक सिस्टम तर के अन्दर बी कोई लिक्कात में आती भी सिस्टम स्टमी स्किरा श्रप sciences प्राइक की बात करते है प्राइस की धव करा था यह विद्स फिफ्टी नइन थाउजंड में भिक प्राइस प्राइस में इन धान रोट उन्हात से न सब्रेकर पालाम को सब्छांदses शोपाइस अगर आप मान के चलो तो यह आपको 70,000 तक के आस पास के बढ़ जाएगी on road के हिसाब से अगर मैं बात करता हूँ इसकी और बाकी तो खेरिस के नोगों कुस जादा थानी बताने के लिए सोच आप लोगे सामने शेर कर जिए तो दोस्तो वीडियो बसंद आई तो लाइक करेशियों को सब्सक्राइब कर जो गरने वोगों को लेकिन हमा देवाइवात कराब करें तो क्या मरज़ता देवाणियों करापने मेरे कावाच चनल है लिंक आप रेसेप्शन लेगा उसको भी जाके जरू सब्सक् अग्सकी करें दोस्तो दोगों कर ज山के जरू सब्सक्लाइब करें प्राइब कर जो इंको अाश्क दिस नित्सक्राइब कावाइब कर रहुँ है य्ज़काराइब करापने मेरे सnaturalी प्समें डाले जरूसoleρά कर देवागिध।